Hello everyone, welcome to MakeIAS। एक बार पुनः आपका स्वागत है MakeIAS के यूट्यूब चैनल पर। मैं मुकुल वाजपेयी। हम लोग बात करने वाले हैं पेपर पोस्टपोन होने के बाद हमारी क्या स्टडी होनी चाहिए। कई लोगों के मैसेज आ रहे थे लगातार कि क्या अब हमारी स्टडी होनी चाहिए। आप लोगों को पता होगा कि जो पेपर है वो अब आपका जुलाई मंथ में आयोग ने बोला है कि भाई जुलाई में हम लोग पेपर लेंगे, और मुझे पूरी उम्मीद है कि जुलाई में अभी मिड जुलाई में होगा या जुलाई के लास्ट में होगा, ठीक है। तो अब अगर हम लोग देखें तो आज जो है तारीख है 9 मार्च, ठीक है, 9 मार्च की तारीख है, तो लगभग 20 दिन हमारे पास यहाँ बचे हुए हैं। हम लोग ये 15 दिन मान लेते हैं, क्योंकि 5 दिन हम लोग मान लेते हैं कि भाई होली में होली खेलेंगे तो उसमें जाएंगे, ठीक है। इसके बाद मार्च के बाद हमारे पास है पूरा अप्रैल, ठीक है। अप्रैल मंथ में अगर हम लोग देखें तो लगभग 30 दिन हमारे पास हैं, ठीक है। इसके बाद है पूरा मई। अगर मई में हम लोग देखें तो हम 30 ही दिन मान के चलते हैं, 31 दिन भले होते हैं। मई के बाद हमारे पास है जून। जून में भी हम लोग 30 ही दिन मान लेते हैं। जून के बाद हमारे पास जुलाई। जुलाई में हम लोग मान के चलते हैं 10 से 15 दिन, ठीक है। हालांकि जुलाई में जो पेपर होगा वो I think जुलाई के लास्ट में होना चाहिए, लेकिन हम लोग फिर भी ये मान लेते हैं कि 10 से 15 दिन हमारे पास रहेंगे जुलाई में। तो ओवरऑल अगर डेज की बात करें हम लोग तो 50, 110 और 10 120 दिन, ठीक है, 120 डेज, लगभग 120 दिन का टाइम है हम लोगों के पास कि भाई इन दिनों में हमें क्या अपनी स्टडी करनी चाहिए। अब मैं अगर बात करूं कि अगर कुछ लोग होंगे जो एकदम पीटी के ऊपर लगे रहेंगे 120 दिन, तो मुझे लग रहा है वो एक गलत स्ट्रेटजी हो सकती है। अच्छा, एक चीज़ ये हमें ध्यान रखना होगा कि <clears throat> अगर जब पेपर आपका जुलाई में होगा तो उसके बाद मेंस में मुझे लग रहा है बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देंगे, जैसा कि पिछले बार जो है 4 महीने का टाइम दिया हुआ था, लेकिन इस बार मुझे पूरी उम्मीद है कि ये लोग 3 महीने लगभग 85 डेज़ का टाइम देंगे, है ना। तो जुलाई के बाद नवंबर में मुझे लग रहा है कि जो है ये लोग पेपर ले लेंगे, है ना। अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, अक्टूबर एंड में या नवंबर में जो है आपका मेंस एग्जाम ये लोग करवा लेंगे होपफुली, ठीक है। तो अब 120 दिन आपके पास बचे हुए हैं, तो अब आपको इस 120 दिन में क्या करना है, वो मैंने यहाँ पर जो प्लानिंग की है वो ये की है कि अभी आपको जो है लगभग 80 दिन, 80 दिन आपको जो है मेंस में देने चाहिए, 80 दिन आपको प्रॉपर तरीके से मेंस में देने चाहिए, और एंड के जो 50 दिन बचे रहेंगे वो आपको जो है पीटी में देना चाहिए, प्रीलिम्स में, ठीक है। 80 दिन मेंस, 50 दिन पीटी, और ये हो गया पूरा आपका जो है <clears throat> नहीं 40 दिन, सॉरी, ठीक है, 40 दिन पीटी, तो आपका पूरा हो गया 120 दिन, ठीक है। तो अब आपको 120 दिन का ये जो है इस तरीके से आपका डिवाइड होना चाहिए टाइम, ठीक है। लेकिन आपको ध्यान ये रखना होगा कि ये जो 80 दिन है इनमें मान लीजिए आप लोग पढ़ते हैं 10 घंटे, मान लीजिए आप लोग 10 घंटे प्रतिदिन स्टडी के लिए दे रहे हैं, ठीक है, तो आपको इन 10 घंटों में अभी तक आप लोगों ने जो पीटी के लिए पढ़ा है, ठीक है, कुछ चीज़ें हैं जो मुझे लग रहा है कि आप लोगों ने पीटी के लिए तैयार किया होगा। जैसे नंबर 1 आप लोगों ने बनाए होंगे अपने नोट्स, ठीक है। नंबर 2 आप लोगों ने बनाए होंगे अपने करंट अफेयर्स के नोट्स, ठीक है। नंबर 3 आप लोगों ने जो है testseries जो है लगाई होगी और उसके मुझे लग रहा है नोट्स भी बनाए होंगे। तो ये 3 काम आप लोगों ने किए होंगे। तो अब आपको करना क्या है, अपने टाइम टेबल को इस तरह से डिवाइड करना है कि कम से कम 2 घंटे आप लोग पीटी को हर हालत में दें। मतलब कि पीटी को इग्नोर नहीं करना है इन 80 दिनों में, पीटी को साथ लेकर चलना है और 2 घंटे पर डे हमें नोट्स के लिए, करंट अफेयर्स के लिए और testseries के लिए देने हैं, ठीक है। अगर आपको जो जैसे लगता है कि भाई बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस नहीं बिल्ड हो पा रहा है तो 3 घंटे भी यहाँ पे दिए जा सकते हैं। तो 2 से 3 घंटे आपको देना है प्रीलिम्स के ऊपर। मतलब ये जो चीज़ें हैं आपने ये पीटी के लिए तैयार की होंगी, तो 2 से 3 घंटे आपको जो है पर डे देना है पीटी के ऊपर। और मान लीजिए आपने जो है इसके बाद मेंस की हम लोग बात करें तो मेंस के ऊपर अगर हम लोग बात करें तो आपको कम से कम जो है पर डे 7 से 8 घंटे ये देने चाहिए आपको मेंस के ऊपर, ठीक है। 2 से 3 घंटे पीटी और 7 से 8 घंटे मेंस, ये आपका जो है टाइम टेबल डिवाइड होना चाहिए। अब इनमें 7 से 8 घंटे में आपको क्या करना होगा कि नंबर 1 टारगेट रखिए कम से कम जो है 3 से 4 घंटे इसमें स्टडी करें। स्टडी के साथ में जो है 2 से 3 घंटे जो है इसमें नोट्स बनाएं और 1 घंटे आंसर राइटिंग करें। ठीक है, तो अब आपने देखा 3 से 4 घंटे आपको पढ़ना है। मतलब कि सिंपल सी बात है, आप मान लीजिए कोई एक चैप्टर पढ़ रहे हैं, ठीक है, मान लीजिए आपने जो है पढ़ रहे हैं आप गवर्नेंस, ठीक है, गवर्नेंस में आप एक चैप्टर पढ़ रहे हैं जिसको हम लोग बोलते हैं गुड गवर्नेंस। अब गुड गवर्नेंस सपोज आप पढ़ रहे हैं तो क्या करिए, 3 से 4 घंटे उस चैप्टर को अच्छे से पढ़िए। ठीक है, पढ़ने के लिए टाइम थोड़ा बढ़ाया भी जा सकता है, 3 से 4 की जगह मान लीजिए 5 घंटे आपने उसको पढ़ा। पढ़ने के बाद आपने उसमें जो है प्रॉपर तरीके से लाइनिंग वगैरह कर ली कि भाई ये कीवर्ड्स हैं, ये हमें पढ़ना है, ये हमें पढ़ना है। फिर आपने क्या किया, उसी चैप्टर को जो है दोबारा ओपन किया और उसके आपने बना लिए शॉर्ट नोट्स। ठीक है, 3 से 4 घंटे आपने पढ़ा, 4 से 5 भी हो सकते हैं, 4 से 5 घंटे बेसिकली देखो मैं यहाँ पे घंटे की बात कर रहा हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि आपका टारगेट होना चाहिए टॉपिक का। ठीक है, आपका टारगेट जो होना चाहिए वो टॉपिक वाइज होना चाहिए। जैसे आज आपने पढ़ाई की है, जैसे मैं आपको बात करूं, हम लोग जो है बात कर लेते हैं MEP की। ठीक है, जैसे मान लो हमारा MEP programme है, मेंस एनरिचमेंट प्रोग्राम मेंस का, ठीक है, तो अब इसमें 7 टॉपिक हैं जो कि पर डे आपको पढ़ने हैं, 7 टॉपिक्स हैं पर डे पढ़ने हैं, तो ये आपका टॉपिक का टारगेट हो गया। तो आप कोशिश करिए कि ये सातों टॉपिक जो है पढ़ें और साथ में फिर उसके जो है नोट्स बनाते चलें, इसके बाद उसकी जो है आंसर राइटिंग करें। ठीक है, ये 3 काम आपको करना है और तीनों काम ये डिवाइड करेंगे। अच्छा, एक दूसरा तरीका ये है कि पढ़ने के साथ में ही नोट्स बनाते हुए चलें, लेकिन मुझे ये लगता है कि अगर जो है पढ़ने के साथ में नोट्स बनाते हुए चलेंगे तो वो चीज़ें जो है समझने में थोड़ा दिक्कत हो जाती है। तो एक बार क्या करें, आप प्रॉपर तरीके से जो है उस टॉपिक को समझ लें, उसके बाद उस टॉपिक के नोट्स बनाएं। समझने में ये होगा कि आपको पता रहेगा कि कितने टाइप के क्वेश्चन जो है आ सकते हैं और कौन कौन से क्वेश्चन जो है इस टॉपिक से कवर हो सकते हैं। जैसे मान लीजिए कोई एक किताब है, तो यह जरूरी नहीं है कि उस किताब में किसी टॉपिक के सारे क्वेश्चन ही कवर हो जाए, हो सकता है आपको उसके लिए गूगल करना पड़े। ठीक है, तो गूगल करने में भी मतलब एकदम <clears throat> कंजूसी मत करिए, गूगल खूब करिए, जितने मैक्सिमम टॉपिक हो पाए आप गूगल से ढूंढिए, सर्च करिए आप गूगल से, तो आपको पता चलेगा कि जो है मेंस का जो सिलेबस है वो बहुत ज़्यादा टफ नहीं है या बहुत ज़्यादा ब्रॉड नहीं है। अगर आप लोग एक एक दो दो टॉपिक जो है पर डे का टारगेट बना लेंगे, जैसे अगर MEP join करते हैं तब तो आपको 7 टॉपिक पर डे जो है करने ही पड़ेंगे कवर, 6 टॉपिक एक करंट का होता है, तो वो तो आपको कवर करने ही पड़ेंगे। ठीक है, आपको कवर भी करने हैं, नोट्स बनाने हैं, फिर आपको 1 घंटे आंसर राइटिंग मस्ट है। ठीक है, नोट्स बनाइए, पढ़िए, नोट्स बनाइए, आंसर राइटिंग कीजिए। दो तरीके का होता है, जैसे मैं अभी इलाहाबाद ब्रांच पे था तो वहाँ पर एक टीओ के पोस्ट पर जो है सिलेक्ट हुए हैं, ठीक है, तो उन्होंने बताया कि कई स्टूडेंट ऐसा करते हैं कि वह पहले MAKEIAS के मॉडल आंसर पढ़ते हैं और फिर उसके बाद वो पेपर लिखते हैं। अच्छा, सिंपल सी बात यहाँ पर यह है कि होता यह है कि आपकी केवल कॉपी जानी है, आपकी नॉलेज नहीं जानी है कि आपके पास कितनी नॉलेज है, आपने क्या पढ़ा हुआ है, कैसे पढ़ा हुआ है, कहाँ से पढ़ा हुआ है। आपकी कॉपी में अगर आपने अच्छा लिखा है, सपोज जैसे कि मान लीजिए आप किसी चीज़ को बहुत अच्छा एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, आप किसी चीज़ को बहुत अच्छे से नहीं बोल पा रहे हैं, लेकिन आप कॉपी पर उतारने में बहुत एक्सपर्ट है, तो सिंपल सी बात है कि आपकी कॉपी वहां पर जानी है, कॉपी दिखेंगे वो आपको जो है नंबर मिल जाएंगे। तो यहाँ पर हमें एफर्ट भी यही करना है। अगर आप मॉडल आंसर के थ्रू पढ़ेंगे तो सिंपल सी बात है आपको जो नोट्स बनाएंगे उसमें वो मॉडल आंसर ऐड कर लीजिएगा, ठीक है। बस करना आपको यह है कि जो MEB वाला आपका सिलेबस है उसके सारे टॉपिक के नोट्स बनाने हैं, उसमें से कुछ भी नहीं छोड़ना है आपको, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आपका टाइम मुझे लग रहा है डिवाइड होना चाहिए। 2 घंटे पर डे पीटी के लिए देना है, पीटी में भी वही आपको करना है। सिंपल, आप टॉपिक वाइज पढ़िए कि भाई एक दिन मान लीजिए आपने पॉलिटी उठा ली, पॉलिटी के आपने स्टार्टिंग से किया कि संविधान का जो है डेवलपमेंट हम लोग पढ़ेंगे, इसके बाद संविधान के साइलेंट फीचर्स पढ़ेंगे, इसके बाद हमने मान लो जो है अपना आर्टिकल 1 से लेकर 4 तक या संविधान की जो शेड्यूल अनुसूचियां हैं हमने वो देख ली, संविधान के जो भाग हैं हमने वो देख लिए। तो इस तरीके से टॉपिक वाइज टॉपिक जो है रिवाइज करते रहिए। रिवीजन बहुत जरूरी है, क्योंकि फैक्ट का क्या होता है कि फैक्ट हम लोग बार बार भूल जाते हैं अगर रिवाइज नहीं करते। तो देखो, और साथ में मैं जो है वीडियो तो बना ही रहा हूँ, तो आपको एक नोट्स मेकिंग वाली वीडियो मिल गई होगी जिसमें मैंने बताया कि आपको नोट्स कैसे बनाने हैं, शॉर्ट नोट्स कैसे बनाने हैं। ये वीडियो आगे की स्ट्रेटजी के ऊपर है कि आगे आपको क्या स्ट्रेटजी रखनी है। देखो, अगर आप 80 दिन आपके पास है मेंस के लिए, ठीक है, आपके पास जो है 80 दिन है मेंस के लिए, अगर आप एक दिन में 7 टॉपिक्स कवर करते हैं, है ना, तो आपके 560 टॉपिक्स जो हैं कवर हो जाएंगे 80 दिनों में। और 560 टॉपिक अगर आपके कवर हो जाते हैं तो ये कम उपलब्धि थोड़ा ना है, ठीक है, ये भी बड़ी उपलब्धि है कि भाई 560 आपने टॉपिक कवर कर लिए 80 दिनों में, बड़ी बात है, ठीक है। वो किए जा सकते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं किए जा सकते हैं, पॉसिबल है, ठीक है, क्योंकि लोग करते रहे हैं, ठीक है। 5 साल से आंसर राइटिंग करवा रहे हैं, पहले दिन से ही हम लोगों ने 7 ही क्वेश्चन को टारगेट बनाया था कि 7 क्वेश्चन आपके हर पेपर में रहेंगे, 1 घंटे का टारगेट होगा, आपको वो लिखना होगा, ठीक है। अगर ऑफलाइन में ज्वाइन किया है तो आपके लिए बेस्ट है, अगर ऑफलाइन नहीं किया है, ऑनलाइन में ज्वाइन किया है तब भी आपके लिए बेस्ट है। बस आंसर राइटिंग करना है, सिंपल सी बात है। MAKEIAS में ज्वाइन किया है तो आपके लिए बेस्ट है, कहीं और ज्वाइन किया है तो आप वो देख लीजिएगा, ठीक है।
लेकिन आपका जो है टारगेट यही होना चाहिए कि 560 टॉपिक 80 दिन, ठीक है, 120 दिन का टाइम बचा है, 40 दिन हमें पीटी में देना है। एक एक दिन का, एक एक पल का जो है महत्व इम्पोर्टेंट है, है ना, इम्पोर्टेंस है, तो वो उसको ध्यान में रखते हुए आपको जो है इस तरीके से डिवाइड करना है। 5 महीने है, इसका मतलब ये नहीं कि भाई पर्याप्त टाइम है। 5 महीने बहुत कम टाइम होता है, जैसे सालों निकल गए वैसे 5 महीने भी निकल जाएंगे। पेपर आ जाएगा फिर सोचेंगे कि यार हम पढ़ नहीं पाए। तो ऐसा मत करिए कि पेपर आ जाए और उस टाइम पे फिर आप तैयारी करने बैठे। 5 महीने जो मिले हैं उसका बहुत अच्छे से, इवन 5 महीने में बार बार बोल रहा हूँ, 4 ही महीने हैं, ठीक है, 4 महीने जो मिले हैं उसको बहुत अच्छे से, बहुत बाइसली यूटिलाइज करिए, है ना, जिससे कि मैक्सिमम आउटपुट आप जो है एग्जाम में हमें देखने को मिले। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।